हेलो IGNOU स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं असाइनमेंट्स के फ्रंट पेज के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको कौन सा असाइनमेंट का फ्रंट पेज यूज करना है, कौन सा वैलिड असाइनमेंट का फ्रंट पेज है और साथ साथ आपको उसमें कौन सी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो फिल करनी ज़रूरी है। सो, आपको इंटरनेट पे ऐसे बहुत से पेजेस देखने को मिल जाएंगे। सो, आज हम बात करने वाले हैं कौन सा फ्रंट पेज है जो इग्नू में वैलिड है और आपको चूज करना है। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि आप किस तरह से अपने फ्रंट पेज में इंफॉर्मेशन को फिल करेंगे, कौन सी इंफॉर्मेशन आपको अपने फ्रंट पेज में लिखनी जरूरी है। क्योंकि फ्रेंड्स, आप अपने असाइनमेंट को कितने भी अच्छी तरह से बना लें, बट अगर आप अपना फ्रंट पेज सही से नहीं लिखेंगे या सही फ्रंट पेज चूज नहीं करेंगे तब आपको असाइनमेंट्स में मार्क्स नहीं मिलेंगे और आपका असाइनमेंट रिजेक्ट हो सकता है। सो वन बाय वन हम बात करेंगे। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत से असाइनमेंट के जो पेजेस हैं वो यहाँ पर हैं जो फ्रंट पेजेस की तरह हम इन्हें यूज करते हैं। सो फ्रंट पेज में फ्रेंड्स सबसे पहले कौन कौन सी इंफॉर्मेशन है जो यूज हो सकती है वो आपको इसमें चेक करनी है। सो फ्रेंड्स, ये जो आप फ्रंट पेज देख रहे हैं यहाँ पर Indira Gandhi National Open University, Indira Gandhi राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय और इग्नू का लोगो भी दिया गया है। सो, ये दोनों चीजें आपके फ्रंट पेज पर होनी जरूरी है। साथ ही साथ फ्रेंड्स, आपका enrolment number, name, address, program title, course title, course code, regional centre code, study centre code, phone number, email address, date and signature. Friends, date and signature का होना भी जरूरी है। सो, इस तरह से जो भी फ्रंट पेज आपकी इंफॉर्मेशन कैरी करता है आप उसे लगा सकते हैं, वो वैलिड फ्रंट पेज है। सो, यहाँ पर जो ऑप्शंस मैंने आपको शो किए हैं उसमें से ये जो दोनों फ्रंट पेज हैं, इन दोनों फ्रंट पेजेस में ये दोनों इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। आपको ग्यारह पॉइंट इसमें कवर करने होते हैं। सो, अगर आप वो सभी पॉइंट्स कवर कर रहे हैं तो आप उसे यूज कर सकते हैं। जैसे अगर हम इस फ्रंट पेज की बात करें तो ये फ्रंट पेज कंप्लीट नहीं है और अगर हम इस फ्रंट पेज की बात करें तो ये फ्रंट पेज भी कंप्लीट नहीं है, यहाँ पर बहुत सी चीजें मिसिंग है। ओके, सो आप इन दोनों में से कोई भी फ्रंट पेज चूज कर सकते हैं अपने असाइनमेंट्स पे लगाने के लिए। सो, ये दोनों ही फ्रंट पेज आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, वहां से आप इन्हें डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पसंद से कोई भी फ्रंट पेज चूज कर सकते हैं। जैसा कि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट इस फ्रंट पेज को चूज कर सकते हैं क्योंकि इसमें आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में लिखा हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर भी आपको इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय और Indira Gandhi National Open University लिखा हुआ नजर आ रहा है और आपका यहाँ पर दिनांक, डेट, हस्ताक्षर, सिग्नेचर ऑप्शन अवेलेबल है। सो, आप अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। सो, अब यहाँ पर बात करते हैं फ्रेंड, आपको इसे किस तरह से फिल करना है। फ्रेंड्स, एक छोटी सी गलती अगर आपके फ्रंट पेज में है तो वो आपका असाइनमेंट रिजेक्ट कर सकती है क्योंकि आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो एग्जामिनर को, टीचर को जरूर चाहिए होती है।
सो फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे कि हम किस तरह से इन फ्रंट पेजेस को फिल कर सकते हैं। आपको एक असाइनमेंट पे एक ही फ्रंट पेज यूज करना है। सो एग्जाम्पल के लिए मैं इस फ्रंट पेज की डिटेलिंग्स आपको शो कर रही हूँ। सो, सबसे पहले आप देख सकते हैं एनरोलमेंट नंबर मेंशन किया हुआ है। यहाँ पर आपको अपना एनरोलमेंट नंबर लिखना है जो आपका इग्नू का एनरोलमेंट नंबर है। नाइन और टेन डिजिट का आपका एनरोलमेंट नंबर हो सकता है, वो आप यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका नेम लिखना है। इग्नू के I D card में जो आपका नेम मेंशन है आप वही यहाँ पर लिखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं फ्रेंड्स, वो है एड्रेस। सो यहाँ पर आपको अपना रेजिडेंशियल एड्रेस मेंशन करना है। जो भी एड्रेस आपने इग्नू में दिया हुआ है वही आप मेंशन करेंगे। फ्रेंड्स नेक्स्ट की बात करते हैं प्रोग्राम टाइटल। आप किसी भी प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं, masters degree, bachelors degree, certificate, diploma, आप यहाँ पर अपने प्रोग्राम का टाइटल मेंशन कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको कोर्स टाइटल मेंशन करना है। जिस भी कोर्स का आप असाइनमेंट बना रहे हैं, जिस भी असाइनमेंट के लिए आप इस फ्रंट पेज को यूज करेंगे उसी का ही आप यहाँ पर कोर्स कोड लिखेंगे और टाइटल लिखेंगे। टाइटल में आपको पूरा नेम लिखना है और कोर्स कोड में आपको सिर्फ कोड लिखना है। जैसे कि अगर हम बात करें फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन पेपर मैंने आपके लिए यहाँ पर रखा है, तो ये जो इसका कोर्स कोड है फ्रेंड्स वो है B E G A E one eight two और जो इसका टाइटल है फ्रेंड्स वो है इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मेंशन करना है regional centre code. Friends regional centre code के लिए अगर किसी प्रकार की कंफ्यूजन है तो आप यूज कर सकते हैं इग्नू के ऑफिशियल I D card से डिटेल्स। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं आर सी कोड। तो यहाँ पर जो ये स्टूडेंट है वो दिल्ली टू रीजनल सेंटर के स्टूडेंट है, तो उनके जो रीजनल सेंटर का कोड है वो ट्वेंटी नाइन है। सो फ्रेंड्स यहाँ से आपको बाकी इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएंगी, जैसे कि आप प्रोग्राम कोड, प्रोग्राम नेम भी यहाँ से चेक कर सकते हैं, एनरोलमेंट नंबर भी यहीं से देखकर लिख सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपको स्टडी सेंटर एंड कोड भी लिखना है। सो उसके लिए अगर आपको अपना स्टडी सेंटर कोड नहीं पता तो आपको अपनी रीजनल सेंटर की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। रीजनल सेंटर की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जाएंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको शो कर रही हूँ। सो आपको अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट ओपन करनी है और स्टडी सेंटर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। स्टडी सेंटर के ऑप्शन पर क्लिक करने से सभी स्टडी सेंटर के नेम ओपन हो जाएंगे। सो आप जिस भी स्टडी सेंटर से बिलोंग करते हैं उसका यहाँ पर आपको स्टडी सेंटर नेम और कोड लिख देना है। अब यहाँ पर जो ऑप्शन है वो है फ़ोन नंबर का। सो फ़ोन नंबर आप अपना ही दीजिएगा और वर्किंग कंडीशन में वो फ़ोन होना चाहिए, वही फ़ोन नंबर दीजिएगा। ईमेल एड्रेस भी फ्रेंड्स आप अपना ही दीजिएगा जिसे आप रेगुलरली यूज़ कर सकें। सो अपना ईमेल आईडी दीजिएगा और अपना ही फ़ोन नंबर दीजिएगा, जो दोनों वर्किंग कंडीशन में होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लास्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर आप डेट लिखेंगे, कौन सी डेट को आप सबमिट कराने जा रहे हैं उसी डेट को यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा। जल्द ही सबमिशन स्टार्ट होने वाला है जून एग्जामिनेशन के लिए असाइनमेंट्स का। सो हम आपको जरूर वीडियो के जरिए नोटिफाई करेंगे। जैसे जैसे इग्नू के रीजनल सेंटर्स की तरफ से गाइडलाइंस आएगी हम आपको चैनल पर जरूर बताएंगे। सो आप चैनल के साथ भी जरूर जुड़े रहें और यहाँ पर आपको एंड में आपके सिग्नेचर करना भी जरूरी है। ओके, सो फ्रंट पेज को फिलअप करने का सही तरीका मैंने इस वीडियो में आपको दिखाया और कौन सा फ्रंट पेज आप चूज कर सकते हैं वो भी मैंने इसमें आपको शो किया। सो I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। Friends thank you for watching the video till end. Stay tuned with the channel for more updates. See you soon in the next video.